नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। इस वक्त की बड़ी खबर Bihar के सीतामढ़ी जिले से निकलकर सामने आ रही है, जहां पर एक Drug Inspector को रंगे हाथ दो लाख रुपए घूस लेते हुए निगरानी विभाग की टीम ने उनके ही घर से पकड़ लिया है। आपको बताएं कि निगरानी विभाग की टीम Drug Inspector के घर पर छापेमारी करने पहुंची, जहां पर रंगे हाथ रिश्वत लेते हुए Drug Inspector नवीन पकड़े गए। आखिरकार क्या कुछ जानकारी निकलकर इस पूरे मामले को लेकर सामने आ रही है, क्या कुछ हुआ और निगरानी विभाग की टीम को ये पता कैसे चला कि उनके ही घर पर वो रिश्वत ले रहे हैं, जानते। दरअसल इस वक्त की बड़ी खबर Bihar के सीतामढ़ी जिले से है, जहां vigilence team ने रिश्वत लेते हुए Drug Inspector को रंगे हाथ उनके आवास से गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार Drug Inspector की पहचान नवीन कुमार के रूप में की गई है। तस्वीरों के माध्यम से हम आपको सीधे सीतामढ़ी की तस्वीरें दिखाएंगे जहां उनकी गिरफ्तारी की गई है। तो जैसा कि आपने तस्वीरों में देखा, उक्त छापेमारी Drug Inspector के शहर के पासवान चौक स्थित किराए के मकान पर की गई है, जहां से Drug Inspector नवीन कुमार को दो पार्टियों से बतौर रिश्वत के दो लाख रुपए के साथ patna Vigilence team के डीएसपी अरुणोदय पांडे के नेतृत्व में पहुंची टीम के द्वारा गिरफ्तार किया गया है। गौरतलब है कि Vigilence डीएसपी ने बताया कि शहर के दवा व्यवसायी मुकेश कुमार और विनोद कुमार से दुकान का भौतिक सत्यापन को लेकर बतौर रिश्वत पचहत्तर हजार और दो लाख रुपए की मांग की गई थी, जिसकी शिकायत पीड़ित दुकानदारों के द्वारा Vigilence से की गई थी, जहां दोनों दुकानदार Drug Inspector को उनके किराए के आवास पर रिश्वत देने पहुंचे थे, जहां Drug Inspector के द्वारा रिश्वत की राशि थामते ही डीएसपी अरुणोदय पांडे के नेतृत्व में पहुंची Vigilence की टीम के द्वारा उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। patna के vigilence team के द्वारा बड़ी कार्रवाई Drug Inspector के खिलाफ की गई है, जहां Drug Inspector नवीन कुमार को रंगे हाथ रिश्वत लेते हुए उनके ही घर से सीतामढ़ी जिले से गिरफ्तार किया गया है। ये पूरी घटना आज सुबह की है, जहां पीड़ित दुकानदारों ने Vigilence की टीम को सूचना दी थी कि उनसे पचहत्तर हजार और दो लाख रुपए रिश्वत मांगे जा रहे हैं, जिसको वो पहुंचाने Drug Inspector के घर जा रहे हैं। जैसे ही Drug Inspector ने रिश्वत के पैसे अपने हाथ में लिए, Vigilence की टीम ने छापा मार दिया और उनकी गिरफ्तारी की गई है। इस पूरे मामले में आगे की जांच पड़ताल चल रही है। Vigilence team के द्वारा कार्रवाई की जा रही है। Drug Inspector को हिरासत में ले लिया गया है, उनकी गिरफ्तारी हो चुकी है। आगे उनसे पूछताछ की जाएगी और क्या कुछ अन्य खुलासा होता है, जो भी बातें निकलकर सामने आएंगी वो भी हम आप तक जरूर पहुंचाएंगे। फिलहाल के लिए इस बड़ी अपडेट में इतना ही है। ना कई खबरों के लिए हमारे साथ बनी रही News4Nation में। नमस्कार।